केक हर किसी को खाना बहुत पसंद है चाहे हो बड़े हो छोटे हो बच्चे हो सभी को खाना बहुत पसंद है लेकिन केक खाते वे हम डरते हैं कि यह बहुत जादा अनहेल्दी है यह हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है लेकिन आज जो मैं केक की रेसिपी आपके साथ शे और वो मांग मांग कर आपसे बार बार खाना चाहेंगे और उनका मन नहीं भरेगा तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं मेरे साथ इसको हम गोर में बनाएंगे चीनी का यूज नहीं करेंगे तो इस तरीके से मैं गोर को यहां पर नाइफ की हेल्फ से निकाल लूँगी बारिक निकालना है और साथी साथी के मैं प्री हीट के लिए कड़ाई को पहले रख दे दी हूँ आप चाहेंगे इसे ओवन में भी बना सकते हैं बहुत अराम से बन जाएगा सबसे पहले हमें क्य चोड़ देंगे अब देखें गूर मेरा यहां पर ग्रेट हो गया ता बारिक इसी तरीके से देखें मैंने एक बड़ा कप लगभा सौ ग्राम गूर है इतना लिया है और इसमें वन फोर्थ कप मैंने यहां पर रिफाइंड यूज किया है आप कोई भी ऑईल यूज कर सकत कशाई कर सवे और यहां गृण किसी तक कर चाहते एक फ़सी तेरीके से बहुत अच्छे से करना आ ए इस के बहुत चाहीं को ग्रें लेस पातार ने तो कोई प्रॉब्लम नहीं लेकिर इस को हैल्दी वर्जन वर्जन में बना रहे हैं इसलिए मैंने यहां पर एक पाल आट यहां पर बेकिंग पॉडर यूज़ किया है इसलिए इसमें आटे के साथ डाल दिया है और इसको अच्छे से यहां पर इस ट्रेन करने के बाद मिक्स करेंगे तो अपनी मरडी से कोई भी गाल सकते हैं तो देखे यहां वांट लिया अल्मंड्स अंजीर को भी यहां पर आदे अभी डाल दी है और आदे बचा ली है गार्नेशिंग के लिए आप अपनी इसाब से बच्चों की पसंद से जो भी आपको अच्छे लगते हैं वह आप यहां पर एड कर लीजिए और करने के बाद फिर हम अच्छे से मिक्स कर दें इसके बाद हमें क्या करना है कि इसक इसके में मुझे तीन चमच पानी लगा बड़ी चमच से तीन चमच पानी मैंने यूज़ किया गरम पानी यूज़ किया और इसको डालने के बाद फिर से हमें अच्छे से मिक्स करना दिके बैटर बिलकुर रेडिया है पर यहीट पर कढ़ाई भी हमारी 15 मिनट गरम हो से केक अच्छे से सैट हो जाए उसके बाद जो बच्चे वे ड्राइफूट उसको यहां हम उपर से गार्नेशिंग के लिए यूज़ करेंगे तो देखिए बच्चे वे सारे डाल दिया है इसमें काफी मात्रा में मैंने अंजीर डाला है वार्नट डाला है अल्मन सिदार क्योंकि मेरे बच्चे भी वैसे खाना पसंद नहीं करते तो मैंने केक के थुरू इनको देना सही समझा तो और मैंने केक में जारा से जारा मिला दिया है तो देखिए पूरे तरीके से हेल्दी है और इसमें बहुत जारा इंगीडेंस के हमें आवशक्ता भी नहीं पड़ी अब इसे बिल्कु स्लो फ्लेम पर इसको सिम कर देना है और इसको 30 मिनिट के लिए छोड़ देना है कवर करके और 30 मिनिट के बाद देखिए आप मैं आपको दिखा रही है चेक कर रही हूँ कितने अच्छे से यह यहां पर फूल गया है आप देखिए हमारा जब डाला था तो कितने नीचे था और जब यह बन कर त्यार हुआ तो कितना यह फ्लपी बनाए कितना उपर तक और देखिए यह तूथपिक में बिल्कुल भी नहीं लग रहा है इससे यह पता चलता है केक बिल्कुल रेडी हो चुका है अब इस केक को अभी हम नहीं निकालेंगे अभी इस तरीके से पूरे बटर पेपर को हमें निकालना है तो देखिए बटर पेपर यह लगा होता है न तो बहुत अराम से निकलता है कि और नीचे से उसकी जो लेयर होती बिल्कुल प्लेन निकलती है तो देखिए पूरा बटर पेपर मैं इस तरीके से हटा दूंगी तो हमा तो मैंने इसको प्लट लिया है नाइफ लेंगे और इस तरीके से आप काटना है इस तरीके से हमें काटना है देखिए एक स्लाइस कट गई केक तो फ्रेंट्स यह आज का वीडियो सही में आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज मुझे मूटिवेट करना मत भूलिएगा आपके एक लाइक और एक कमेंट से और सब्सक्राइब से मुझे बहुत बहुत मूटिवेशन मिलती है और मैं कोशिश करती हूँ और अच्छे से अच्छे वीडियो आपके लिए राती रहूँ अब मैं आपको यहां पर इसकी इसकी सॉफने चेक करा रही हूँ देखे कितना सॉफ्ट हुआ है देखते ही पता चल रहा है कि बहुत अच्छा इस पंजी हुआ है तो इतने इंगेडेंस ही इतना अच्छा कि आप घर पर कभी भी बना सकते हैं कभी भी फैमिली के लिए फ चाए कॉफी के साथ जल्दी मिलोगे फिर एक नई रेसिपी के साथ तब तक टेक केर बाबाई